जय माता दी। आइए जानते हैं नवरात्रि के छठवें दिन मां कात्यायनी का पूजन विधि, शुभ मुहूर्त, महत्व, भोग एवं मंत्र। नवरात्रि के दौरान मां के नौ रूपों की पूजा अर्चना की जाती है। मां का छठा रूप माता कात्यायनी का है। महिषासुर और शुंभ निशुंभ दानव का वध माता ने ही किया। कात्यायन ऋषि की पुत्री होने के कारण माँ का नाम कात्यायनी पड़ा। माँ को महिषासुर मर्दनी भी कहा जाता है। माँ कात्यायनी ने महिषासुर, शुंभ और निशुंभ का वध कर नौ ग्रहों को उनकी कैद से छुड़ाया था। माँ कात्यायनी की पूजा भगवान राम और श्री कृष्ण ने भी की थी। ऐसा विश्वास है कि इनकी उपासना करने वाले को धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष इन चार पुरुषार्थ चतुष्टय की प्राप्ति होती है, क्योंकि इन्होंने कात्य गोत्र के महर्षि कात्यायन के यहाँ पुत्री रूप में जन्म लिया, इसीलिए इनका नाम कात्यायनी पड़ा। इनका रंग स्वर्ण की भांति अत्यंत चमकीला है और इनकी चार भुजाएं हैं। दाईं ओर के ऊपर वाला हाथ अभय मुद्रा में है और नीचे वाला हाथ वर मुद्रा में। बाईं ओर के ऊपर वाले हाथ में खड़ग अर्थात तलवार है और नीचे वाले हाथ में कमल का फूल है। इनका वाहन भी सिंह है। माँ कात्यायनी की पूजा अर्चना और स्तवन निम्न मंत्र से किया जाता है। माँ जगदम्बे की भक्ति पाने के लिए इस मंत्र को कंठस्थ कर नवरात्रि में छठे दिन इसका जाप करना चाहिए। या देवी सर्वभूतेषु शक्तिरूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः।
हे माँ सर्वत्र विराजमान और शक्ति रूपिणी प्रसिद्ध अम्बे, आपको मेरा बार बार प्रणाम है या मैं आपको बार बार प्रणाम करता हूँ। नवरात्रि षष्ठी तिथि के लिए शुभ रंग सफेद है। देवी कात्यायनी का वाहन एक भव्य सिंह है। माँ कात्यायनी की पूजा विधि। सुबह जल्दी उठकर स्नानादि से निवृत्त हो जाएं और फिर साफ स्वच्छ वस्त्र धारण कर लें। माँ की प्रतिमा को शुद्ध जल या गंगा में स्नान कराएं। माँ को पीले रंग के वस्त्र अर्पित करें। माँ को स्नान करने के बाद पुष्प अर्पित करें। माँ को रोली कुमकुम लगाएं। पूजा के दौरान माँ कात्यायनी को नारियल, गंगा जल, कलावा, रोली, चावल, शहद, अगरबत्ती, नैवेद्य, घी चढ़ाया जाता है। पूजा में चढ़ाए गए नारियल को कपड़े में लपेटकर कलश पर रखना चाहिए। फिर माँ कात्यायनी को रोली, हल्दी और सिंदूर लगाया जाता है। तब भक्त 108 बार कात्यायनी मंत्र का पाठ करते हैं और मूर्ति को फूल चढ़ाते हैं। माता को पीला रंग अत्यंत प्रिय है। इस दिन पीला वस्त्र धारण कर माता को पीला फूल अर्पित करने और मिठाई का भोग लगाने से माँ जल्दी प्रसन्न होती हैं। वही वैवाहिक जीवन के लिए भी माता की पूजा फलदायी होती है। यदि कुंडली में विवाह के योग क्षीण हो तो भी विवाह हो जाता है। कात्यायनी देवी पूजा उन लोगों के लिए महत्वपूर्ण है जो अपने विवाह में समस्याओं का सामना कर रहे हैं। यह मांगलिक दोष को दूर करने और सभी वैवाहिक मुद्दों को दूर करने में सहायक माना जाता है। माँ कात्यायनी महिषासुर से युद्ध करते हुए जब थक गई, उन्होंने शहद युक्त पान खाया। शहद युक्त पान खाने से माँ कात्यायनी की थकान दूर हो गई और महिषासुर का वध कर दिया। कात्यायनी की साधना एवं शक्ति करने वाले को माँ की प्रसन्नता के लिए शहद अर्पित करना चाहिए। वैवाहिक जीवन के लिए इनकी पूजा फलदायी होती है। अगर कुंडली में विवाह की योग क्षीण हो तो भी विवाह हो जाता है। महिलाओं की विवाह से संबंध होने के कारण इनका भी संबंध बृहस्पति से है। दाम्पत्य जीवन से संबंध होने के कारण इनका आंशिक संबंध शुक्र से है। शुक्र और बृहस्पति दोनों दैवीय और तेजस्वी ग्रह हैं, इसलिए माता का तेज भी अद्भुत और संपूर्ण है। माता का संबंध कृष्ण और उनकी गोपिकाओं से रहा है और ये ब्रजमंडल की अधिष्ठात्री देवी हैं। गोधूली बेला के समय पीले अथवा लाल वस्त्र धारण करके इनकी पूजा करनी चाहिए। इनको पीले फूल और पीला नैवेद्य अर्पित करें। इनको शहद अर्पित करना विशेष शुभ होता है। माँ को सुगंधित पुष्प अर्पित करने से शीघ्र विवाह के योग बनेंगे, साथ ही प्रेम संबंधी बाधाएं भी दूर रहेंगी। इसके बाद माँ के समक्ष उनके मंत्रों का जाप करें। गोधूली बेला में पीले वस्त्र धारण करें। माँ के समक्ष दीपक जलाएं और उन्हें पीले फूल अर्पित करें। इसके बाद तीन गांठ हल्दी की भी चढ़ाएं। माँ कात्यायनी के मंत्रों का जाप करें।